गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज देखेंगे हम लोग आज देखेंगे हम लोग Ranjeet classes for science and math channel में आपके अपने channel Ranjeet classes for science and math channel में झारखंड का झारखण्ड सचिवालय का प्रैक्टिस सेट बाईस देखेंगे। तो आप इस वीडियो पे बने रहिएगा लास्ट तक। आपके लिए दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें आप जिसमें आप या कोई भी पहले जवाब देगा उसको एसपीडी का बुक प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो आप इस बुक पर आप इस चैनल पे बने रहिएगा लास्ट तक। जी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे न्यू व्यूअर है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटे को प्रेस कर लीजिए। इससे आपका प्रॉफिट होगा कि जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। सो गाइज चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ। मॉडल प्रैक्टिस सेट बाईस देखते हैं हम लोग। किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें बताना है। Option number B Muhammad bin Tughlaq ने। भारतीय महाद्वीपों भारतीय महाद्वीप भारतीय उपमहाद्वीपों के बारे में जानकारी देने वाला अल-बरूनी के द्वारा लिखा गया ग्रंथ कौन सा था? तो किताबुल उल हिंद या option number A B C D. तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा सी ए था, किताब किताब उल हिंद। किस वर्ष बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ लिखा था? तो आनंद मठ की आनंद मठ किस वर्ष लिखा था इसके बारे में बताना है। तो इसका हो जाएगा अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। निम्न में से किस स्थान पर फ्रांसीसी बस्ती नहीं थी? तो फ्रांसीसी की बस्ती नहीं थी किस स्थान पे, तो बताना है। तो ये आपका चंद्रनगर में नहीं थी, बाकी कहाँ था। निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह को संज्ञा दी थी? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह को संज्ञा दी थी। तो किस ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, डिजराइली ने। भारत का कौन सा राज्य संरक्षित राज्य है? तो सिक्किम संरक्षित राज्य आपका है, सिक्किम संरक्षित राज्य है। भारत में पश्चिमी तट के उत्तरी भाग को क्या कहते हैं? तो भारत में पश्चिमी तट को उत्तरी भाग को कोंकण तट कहते हैं, कोंकण तट कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, गुवाहाटी किस नदी के किनारे स्थित है? गुवाहाटी जो स्थित है आपका सो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है। किसमें? ब्रह्मपुत्र। भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? भारत में उष्णकटिबंधीय भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आपका नौ का एक केरल में।
भारत में सबसे पहला कॉटन मिल सूती वस्त्र उद्योग निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया था? तो ये पहले सूरत में किया गया था। सूरत में सॉरी रिपीट कर दे रहे क्वेश्चन को। भारत में सबसे पहला कॉटन मिल सूती वस्त्र निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया था? तो ये सूरत में नहीं, सूरत में नहीं किया गया था, ये किया गया था मुंबई में, मुंबई में किया गया था। बता देते हैं कि भारत में सबसे पहला कॉटन मिल सूती वस्त्र बम्बई में किया गया था, स्थापित किया गया था। मुंबई को भारत के सूती वस्त्र का राजधानी के उपनाम से भी जाना जाता है। तो मुंबई को भारत के उपराज उपराज्य के राजधानी के भी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बताता है कि भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में भाषाओं का संख्या कितनी है? तो ये संख्या कितनी है तो इसके बारे में बता देते हैं। बाईस बाईस भाषाओं की संख्या बाईस है टोटल संख्या। अभी इसके बारे में बता देते हैं कि संविधान, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या बाईस है और मूल रूप से आठ अनुसूची में चौदह भाषाएं हैं। आठ अनुसूची में कितने भाषाएं हैं? चौदह भाषाएं हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश की रक्षा बलों का सर्वोच्च सेनापति होता है? तो सर्वोच्च जो सेनापति होता है सो होता है राष्ट्रपति। क्या होता है? राष्ट्रपति होता है। सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, लोकसभा में पंजाब को कितने सीट प्राप्त हुआ? तो लोकसभा में पंजाब को जो सीट प्राप्त हुआ था वो तेरह सीट प्राप्त हुआ था। कितना सीट प्राप्त हुआ था? तेरह। देखिए बता देते हैं कि लोज लोकसभा में पंजाब को तेरह सीट प्राप्त हुआ, जबकि राज्यसभा में सात सीट। लोकसभा में तेरह सीट जबकि राज्यसभा में सात सीट प्राप्त हुआ। कितना? सात सीट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली सबसे पहले लागू की गई थी। तो त्रि जो त, बता देते हैं आप लोग कि त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली सबसे पहले जो लागू किया गया था सो राजस्थान में किया गया था। कहाँ किया गया था? राजस्थान में किया गया था। सबसे पहले राजस्थान राज्य में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली सबसे पहले लागू की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं, जिला न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है, की जाती है? तो जिला न्यायालय की नियुक्ति जो है सो न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? वो की जाती है आपका राज्यपाल द्वारा। किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, पंच पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो जो मुख्य उद्देश्य है पांचवी पंचवर्षीय योजना का, तो बता देते हैं कि पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य गरीबों उन्मूलन और आत्मनिर्भरता था। इसी योजना में बीस सूत्री कार्यक्रम 1975 की शुरुआत हुई थी। तो कब हुई थी? 1975 में शुरुआत की थी। तो गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में दर्ज होने वाली भारत की पहले सरकारी कंपनी कौन था? तो पहले सरकारी कंपनी जो था आपका, सो आपका था विदेशी संचार निगम लिमिटेड, यानी बी एस एन एल, विदेश संचार निगम लिमिटेड था। बता देते हैं न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में दर्ज होने वाली भारत की पहली सरकारी कंपनी विदेश संचार निगम लिमिटेड था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा संघ राज्य के चालू राजस्व में सम्मिलित नहीं है? तो चालू राजस्व में सम्मिलित नहीं है, इसके बारे में बताना है। तो ये हो जाएगा चालू राजस्व में जो सम्मिलित नहीं है सो हो जाएगा उधार। देखते हैं उधार संघ सरकार के चालू राजस्व में सम्मिलित नहीं है, याद रखिएगा। इनमें से कौन सा संगठन सबसे पूर्व गठित हुआ, सबसे पहले गठित हुआ, इनमें से कौन सा संगठन, उसके बारे में पूछ रहा है आपसे, तो बताना है। तो ये हुआ था I L O, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। कौन हुआ था? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो सबसे पहले गठित हुआ था। इसका स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है? निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है? कंप्यूटर नेटवर्क नहीं पूछ रहा है तो wide area network, personal network, local area network, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है आपका सो हो जाएगा नेटवर्क नहीं है, ये हो जाएगा सी, पर्सनल नेटवर्क ये नहीं है। अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसको मिला था? तो अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार जो मिला था सो मिला था आपका जॉ टिनबर्गेन और रेगनर फ्रिस को। जॉ टी जॉ टिनबर्गेन और रेगनर फ्रिस को मिला था। इसके बारे में बता देते हैं दो लाइन कि अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार जॉन टिनबर्गेन और रेगनर फ्रिस को मिला था, मिला मिला था नोबेल पुरस्कार। आगे देखते हैं कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है। इसके बारे में दो लाइन बता देते हैं कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में स्थित है। यह केंद्र रॉकेट अनुसंधान का प्रक्षेपण, विकास परियोजनाओं को बनाने और उन्हें क्रियान्वित करने में अग्रणी भूमिका निभाता है। तो बता देते हैं कहाँ है, तो ये तिरुवनंतपुरम तिरुवनंतपुरम में है। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध भारतनाट्यम से संबंधित नृत्य है? तो भारतनाट्यम से संबंधित नृत्य है नहीं है, उसके बारे में पूछ रहा है, नहीं नहीं है। रिपीट कर दें कौन क्वेश्चन कि प्रसिद्ध भारतनाट्यम से संबंधित नृत्य नहीं है, उसके बारे में आपको बताना है। तो ये जो संबंधित है सो आपका option number A Sitara Devi. बाकी गीता रामचंद्रम ये भी है, लीला लीला सैमसन, सोलन मानसिंह ये सब है, बाकी ये सितारा देवी नहीं है।
याद रखिएगा, ये सब संबंधित नहीं है। अब देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। तो बता देते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो मनाया जाता है तो आठ मार्च के मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? आठ मार्च को मनाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, टेस्ट मैच में 500 विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज कौन थे? तो टेस्ट मैच में विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज जो थे सो थे गैलेन मैग्रा। बता देते हैं कि गैलेन मैग्रा था। चार मार्च अठारह को पहली बार किस देश में महिला मैराथन आयोजित किया गया था? महिला मैराथन आयोजित किया गया था तो ये किया गया था आप लोग का सऊदी अरब में। नेक्स्ट देखते हैं, तेईस मार्च दो हज़ार अठारह को digital automated spin gun camera स्थापित करने वाला पहला कौन बना? कौन बना बोल रहे कि auto spin gun camera, speed spin gun camera कौन स्थापित किया था? जो जो किया था सो हो जाएगा आपका चंडीगढ़। अठारह मार्च अठारह को कहाँ से बिस, बिस्केट जन्ना त्यौहार शुरुआत किया गया? तो बिस्केट जन्ना त्यौहार जो शुरुआत किया गया था सो आपका जो अठारह में जो किया गया था सो नेपाल से किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि 12 जुलाई दो अठारह को किस भारतीय दूरसंचार कंपनी ने देश के प्रथम इंटरनेट टेलीफोन सेवा की शुभारंभ किया? तो ये जो किया था 12 जुलाई दो अठारह को दूरसंचार, इसके बारे में बता देते हैं। ये B S N L, B S N L का फुल फॉर्म क्या होता है? भारत संचार निगम लिमिटेड। पंद्रह सितंबर दो हज़ार अठारह को राजभाषा कृति पुरस्कार के तहत प्रथम पुरस्कार किसे दिया गया? राजभाषा पंद्रह सितंबर अठारह को राजभाषा कृति पुरस्कार के तहत प्रथम पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये जो दिया गया था कृति पुरस्कार सो दिया गया था रेल मंत्रालय को। देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन सामान्य ज्ञान का। पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? जो तो जो पादप ऊतक होते हैं सो आपके पादप ऊतक के बारे में पूछ रहा है, तो पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तो ये जो होते हैं आपके तीन प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं? तीन होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, पादप ऊतक तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो विभज्योतक ऊतक, स्थिर ऊतक और मुख्य ऊतक। अब आके बताते हैं, छड़ाकार जीवाणु कहलाते हैं। जो छड़ाकार जो जीवाणु कहलाते हैं सो आपका हो जाएगा छड़ाकार जीवाणु। छबड़ा छड़ाकार जीवाणु किसे कौन क्या कहलाता है? तो छड़ाकार जीवाणु कहलाता है बैसिलस। साइकस के पर, साइकस की परवलय मूल जड़ें सहायक करती है। तो क्या करती है ये साइकस का? तो ये करती है बी, जल के अवशोषण तथा नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, जब छुई मुई पौधे को पत्तियों को स्पर्श करते हैं वे सिकुड़ अथवा मुरझा सी जाती है। यह पत्तियां की सिकुड़ने की क्रियाविधि का क्या कहलाती है? तो जो क्रियाविधि कहलाती है, क्रियाविधि सो हो जाएगा आपका चौंतीस का सी। क्या हो जाता है? सी। सेस्मोनास्टिक गति, सेस्मोनास्टिक गति। निम्न में से निम्न में कौन पादप रोग है? तो ये पादप रोग जो आपका है केवल A, citrus canker, citrus canker. अब इसके बारे में बता देते हैं दो लाइन के। सिट्रस क्रैकर एक पादप रोग है जो जीवाणु जैंथोमोनाज एक्सोनोपिडिस से साइट्रस पौधे में फैलता है। किस फल का बीज उसके बाहर होता है? तो फल का जो बीज बाहर होता है उसके बारे में बताना है। फल का बीज बाहर होता है स्ट्रॉबेरी को। क्या होता है? स्ट्रॉबेरी। बता देते हैं स्ट्रॉबेरी जो अपनी विशेष सुगंध, चमकीले रंग, रसादार मिठास के लिए जानी जाती है, जो बीज स्ट्रॉबेरी के बाहर दिखता है। प्राथमिक जाइलम तत्व के पश्चात दूसरा विनिर्मित तत्व क्या कहलाता है? तो ये निर्मित तत्व जो कहलाता है सो मेटाजाइलम कहलाता है। क्या कहलाता है? मेटाजाइलम। बता देते हैं मेटाजाइलम प्राथमिक जाइलम का ही भाग होता है जो प्रोटोजाइलम के बाद बनता है। एक वयस्क मनुष्य में कितने रदनक होते हैं? तो एक रदनक जो होते हैं सो चार होते हैं। कितने होते हैं? चार। कितने होते हैं? चार होते हैं। एक वयस्क मनुष्य में चार रदनक होते हैं जो खाने को चीरने में मदद करते हैं, जो खाने को चीरने में मदद करते हैं। पक्षियों के पंख क्या होते हैं? तो पक्षियों के जो पंख होते हैं सो पक्षियों के पंख होते हैं सो परिवर्तित अग्रपाद होता है। बता देते हैं कि पक्षियों का जो का पंख आप परिवर्तित अग्रपाद होते हैं। पंख उड़ने के लिए निचले बल के दबाव को कम करता है। ऐसे रंजक जो मनुष्य शरीर के रंगत प्रदान करता है, तो रंगत जो प्रदान करता है सो हो जाएगा आपका मेलानिन। क्या होता है? मेलानिन।
जब मोटे कागज के गिलास में गर्म करने, जब मोटे जब मोटे कागज के गिलास में पानी, गर्म पानी डाला जाता है तो गिलास चटक जाता है, क्योंकि गिलास ए उस उष्मा का कुचालक है, इसलिए भीतरी सतह का विस्तार होता है। उष्मा कुचालक है इसलिए भीतरी सतह का विस्तार होता है। एक्सरे उत्सर्जन का रिवर्स प्रभाव को क्या कहते हैं? एक्सरे उत्सर्जन का रिवर्स प्रभाव को फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव कहते हैं। क्या कहते हैं? फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव कहते हैं। ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी। पारदर्शी पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परिदृश्य पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बी। पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आकाश और समुद्र के नीलिमा को मापने के लिए प्रयोग की जाने वाली युक्ति है। आकाश और समुद्र के नीलिमा को मापने के लिए प्रयोग की जाने वाली युक्ति है, तो ये जो युक्ति है सो चवालीस का सी काइनोमीटर। ध्वनि के उच्चता किस पर निर्भर करता है? तो ध्वनि की जो उच्चता निर्भर करता है सो ऑप्शन नंबर ध्वनि का उच्चता आयाम आयाम पर निर्भर करता है। ध्वनि का उच्चता हमारे कान की ग्राह्यता की माप होती है, यह ध्वनि तरंगों आयाम पर निर्भर करता है। निम्न में से क्या आवेग की बराबर है? तो निम्न में से क्या आवेग के बराबर है? तो छियालीस का ए संवेग परिवर्तन, संवेग परिवर्तन के बराबर होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, पृथ्वी के केंद्र पर किसी वस्तु का भार होगा। पृथ्वी के केंद्र पर किसी वस्तु का भार होगा। पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्व का मान शून्य होता है। कितना होता है? तो शून्य होता है। तो ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। निम्न में से किस संदर्भ में गतिज ऊर्जा का उपयोग कार्य क्षमता के रूप में होता है? तो गतिज ऊर्जा का उपयोग कार्य क्षमता के रूप में होता है, ये सतह से दुगना होता है। क्या होता है? सतह से दुगना होता है। पृथ्वी।
पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्व का मान शून्य होता है। पृथ्वी के सॉरी पृथ्वी के केंद्र पर किसी वस्तु का भार शून्य होता है। और गतिज ऊर्जा का उपयोग क्षमता रूप कितना होता है? तो ये होता है आपका सो हो जाएगा कि वायु चक्की बीड़ मिल वायु टरबाइन की गतिज ऊर्जा का प्रयोग कर गेहूँ पीसने का कार्य करता है। रिपीट कर दे रहे क्वेश्चन, किस संदर्भ में गतिज ऊर्जा का उपयोग कार्य क्षमता के रूप में अधिक होता है? तो वायु चक्की के बारे में बोल रहा है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जब कुंडली की लंबाई में बिना परिवर्तन किए कुंडलों की संख्या तीन गुनी कर दी जाती है तो इसका स्व प्रेरण क्या होगा? तो इसका स्वप्रेरण जो होगा सो हो जाएगा आपका, स्वप्रेरण के बारे में पूछ रहा है, याद रखिएगा भूलिएगा नहीं, स्वप्रेरण। तो यह हो जाएगा आपका बी, नौ गुना। नॉट गेट संचालित होता है, नॉट गेट संचालित किससे होता है? तो यह होता है नॉट गेट संचालित एकल ट्रांजिस्टर द्वारा, एकल ट्रांजिस्टर द्वारा। निम्न में से कौन से नागवंशी राजा ने खिलजी की अधीनता स्वीकार की थी? तो फनी मुकुट राय ने, खिलजी फनी मुकुट राय और शिवकर ने कर की थी। जहांगीर ने नागवंशी राजा दुर्जन शाह को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? तो दुर्जन शाह को उपाधि जो प्रदान की थी सो की थी डी शाही। किसने की थी? तो शाही का उपाधि प्रदान की थी। सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में झारखंड को में प्रशासन हेतु बृहत योजना किसने प्रदान की थी? तो बृहत योजना जो प्रदान किए थे सो रॉबर्ट ब्राउन ने। भारदेव के राजा भारदेव के राजा घनश्याम सिंह एवं ब्रिटिश कंपनी के विरुद्ध अठारह सत्रह ईस्वी में किस जनजाति विद्रोह किया था? तो जनजाति विद्रोह जो किया था तो ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस आंदोलन में अहिंसा को संघर्ष के अमोघ अस्त्र के रूप में स्वीकार किया था? तो अमोघ अस्त्र के रूप में जो स्वीकार किया था सो टाना भगत आंदोलन। अठारह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में नीलांबर नीलांबर एवं पीताम्बर के साथ किस जनजाति ने दिया था? तो नीलांबर एवं पीताम्बर के साथ जो जनजाति साथ दिया था सो क्या था? ये हो जाएगा चेरो जनजाति, वही होगा चेरो।
नहीं देखते हैं, झारखंड में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन लागू करने के समय मुख्यमंत्री कौन थे? तो मुख्यमंत्री झारखंड में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन लागू होने के समय मुख्यमंत्री जो थे से थे आपका शिबू सोरेन। कौन थे? शिबू सोरेन। झारखंड उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो झारखंड मुख्य न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश जो थे सो बता देते हैं आपको कौन थे, ये थे श्री प्रभात कुमार। झारखंड में पंचायत राज अधिनियम 2001 के अनुसार झारखंड में पंचायती राज व्यवस्था का स्वरूप है, तो ये है स्वरूप जो त्रिस्तरीय। झारखंड राज्य के गठन के बाद कितने नए जिले गठन हुआ था? तो छः जिले का नए गठन हुआ था। बिरहोर जनजाति में विनिमय विवाह को क्या कहा जाता है? तो बिरहोर जनजाति में विनिमय विवाह को क्या कहा जाता है? तो ये क्या जाता है, ये कहा जाता है बिरहोर जनजाति में पूछ रहा है तो गोलट गुआ बापला। कभर जनजाति का निवास स्थल कहाँ है? तो कभर जनजाति का जो निवास स्थल है आपका सो उपायुक्त सभी गुमला, गुमला, पलामू, सिमडेगा। वर्ष वर्ष 2016 में किन्हें बाल कल्याण के क्षेत्र में राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो बाल कल्याण के क्षेत्र में राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त हुआ है तो 103 का हो जाएगा बी, वंदना दुबे। झारखंड सरकार द्वारा आदिम जनजाति के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो आरक्षण की व्यवस्था की गई है दो प्रतिशत। निम्नलिखित में से किस भाषा को झारखंड के स्कूली कोर्स में शामिल किया गया? तो ये स्कूली स्कूली कोर्स में शामिल किया गया है झारखंड का, सो किया गया है आपका स्कूली कोर्स में शामिल किया गया है तो कोंकणी। झारखंड में धान का सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र है ये पश्चिमी सिंहभूम। कोडरमा अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? कोडरमा अभ्यारण्य बोकारो जिले में स्थित है। कहाँ है कोडरमा अभ्यारण्य? तो ये स्थित जो है बोकारो जिला में। झारखंड राज्य में वनों का समुचित प्रबंध करने के उद्देश्य से किस वर्ष संयुक्त वन प्रबंध संकल्प का प्रतिपादन किया गया था? तो जो प्रतिपादन किया गया था सो था 2001 में। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि झारखंड झारखंड में साई फूल के प्राप्ति किस प्रकार के वृक्ष से की जाती है? तो साई फूल के जो प्राप्ति की जाती है सो की जाती है साल के वृक्ष से। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग झारखंड के किस क्षेत्र में रेतीली मिट्टी की अधिकता पाई जाती है? तो रेतीली मिट्टी का जो अधिकता पाई जाती है झारखंड में सो पाई जाती है रेतीली मिट्टी का अधिकता लातेहार एवं चतरा में। झारखंड राज्य में देश के कुल पायराइट उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्पादित होता है? तो पायराइट उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्पादित होता है? तो ये होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, पंचानवे प्रतिशत।
झारखंड में 2001 से 11 के दौरान सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला जो है सो बारह का सी हो जाएगा, कोडरमा। क्या हो जाएगा? कोडरमा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, झारखंड के रुग्णा बंद एवं कमजोर औद्योगिक इकाई के पुनर्वास के झारखंड उद्योग पुनर्वास योजना किस वर्ष शुरू की गई? तो जो शुरू की गई इसे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 2003 में। नौलखा मंदिर झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो नौलखा मंदिर झारखंड को किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए देवघर में स्थित है। किसमें स्थित है? देवघर में। हो जनजाति में, हो जनजाति में किस लोकगीत के बसंत का गीत कहा जाता है? तो हो जनजाति में किस लोकगीत में बसंत का गीत कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ऑप्शन नंबर बी वाह पर्व। विदेशों में कब पहली बार छुआ नृत्य, छुआ नृत्य का प्रदर्शन किया गया था? तो छुआ नृत्य का प्रदर्शन जो किया गया था सो 1938 में किया गया था। इनमें से किस जिले में मांडा मेला का आयोजन नहीं किया जाता है? तो मांडा मेला को जो आयोजन नहीं किया जाता है सो पलामू में। मांडा मेला का आयोजन पलामू में नहीं किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक भाषा का संबंध आस्ट्रिक भाषा परिवार से नहीं है? तो आस्ट्रिक भाषा परिवार से नहीं जो है सो हो जाएगा आपका डी करमाली। निम्नलिखित में से किस झारखंडी हिंदी साहित्य का प्रथम नाटक माना जाता है? तो ग्रह का फेर। संथाल परगना में नागड़ा किसी किसी एक अन्य नाम से जाना जाता है? तो नागड़ा जाना जाता है किसी एक नाम में से टामाक। जी आपका आप लोग को टेस्ट के बारे में बता रहे थे दोस्तों, तो आप लोग को ये सब क्वेश्चन जो टेस्ट का है सो टेस्ट का जो क्वेश्चन है सो हो जाएगा आपका। आपको बताना है कि आपको बताना है दिल्ली के की बताना है कि बारदौली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? और दूसरा क्वेश्चन है, ऑप्शन बता देते हैं इसका, जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण। दूसरा क्वेश्चन जो है सुतल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण है? समतल दर्पण, गोलीय दर्पण, उल्टा दर्पण, सीधा दर्पण। ये आपको आंसर को कमेंट में आंसर देना है। आपको एसपीडी का बुक प्रोवाइड करवाया जाएगा। Okay, that's all, thank you.